The Study by Manikan Singh संस्थान में आपका स्वागत है हमारी संस्था विराट भवन मुखरजी नगर में स्थित है जो मुखरजी नगर के सबसे सुरक्षित और सबसे बेहतर कमर्शल बिल्डिंग है इस वीडियो के माध्यम से हम आपको अपनी बिल्डिंग में प्रस्तुत सेफ्टी मेजर से अवगत कराना चाहते हैं और साथ ही यह भी दिखाना चाहते हैं कि यह बिल्डिंग सुरक्षा के संदर्भ में MCD और Government के दिशा निर्देशों के अनुसार परिपूर्ण है हमारी संस्था द्वारा Classroom और अन्य इंफ्रस्ट्रक्चर को पूर्ण रूप से सभी सुरक्षा मानकों के अनुसार बनाए गए हैं और सभी प्रकार के सुरक्षा उपकरण भी यथा स्थान लगाए गए हैं चलिए, अब हमारी बिल्डिंग के मुख्य द्वार से यातरा प्रारंभ करते हैं आप देख रहे हैं कि ये विराड भवन का मुख्य प्रवेश द्वार है, जो काफी चौड़ है इस द्वार से अंदर जाते ही आप देख सकते हैं कि यहां परियाप्त स्पेस उपलब्ध है जहां आपकी मदद के लिए हमेशा सेक्यूरिटी गार्ड अपनी ड्यूटी पर तैनात रहते हैं इस गलियारे से आगे बढ़ते ही विराड भवन की लिफ्ट है जिसमें एक समय में चार व्यक्ती जा सकते हैं और लिफ्ट के अंदर आपके साथ एक लिफ्ट मैन हमेशा रहता है यह कंट्रोल रूम है जो विराड भवन की सुरक्षा के लिए बनाया गया है और इस कंट्रोल रूम में फायर मैन हमेशा ड्यूटी पर रहता है आईए इन से बात करते हैं अब आगे चलते हुए हम इन सीडियों से होते हुए ऊपर दा स्टड़ी की और बढ़ते हैं देखिए सीडियां कुछ इस प्रकार बनी हुई हैं कि क्लास ओवर होने के बाद भी भीड होने की संभावना नहीं होगी और आप देख सकते हैं कि प्रत्येक तल की सीडियों पर सुरक्षा उपकरण जैसे फायर अलाम, फायर सिलिंडर, पब्लिक अनॉंस्मेंट सिस्टम आदी की व्यवस्था की गई है जैसा कि फायर मैन के द्वारा बताया भी गया है सभी फ्लॉर पर CCTV कैमरे जगह जगह लगाए गए हैं साथ ही सभी सुरक्षा उपकरण यथोचित स्थान पर लगे हुए हैं और पब्लिक अनॉंस्मेंट सिस्टम भी यहां लगा हुआ है सेकंड फ्लॉर पर हमारे संस्थान दे स्टडी बाई मनिकांत सिंग के ऑफिस के तरफ चलते हैं यहां दर्वाजे के समीब CCTV कैमरे, फायर अलार्म, फायर सिलिंडर तथा फायर हाइड्रेंट और होस पाइप लगा हुआ है गलियारों में आपको एक भी तार अव्यवस्थित तरीके से नहीं दिखेंगे क्योंकि यहां इलेक्रिसिटी डिपार्टमेंट के दिशानिर्देशों के अनुसार सभी वायर और प्रत्येक मीटर यूनिट को मीटर रूम में व्यवस्थित किया गया है जिससे गलियारे से आवा गमन में कोई बाधा उत्पन्न ना हो क्लास की तरफ जाने वाले पैसेज में सुरक्षा के सारे बंदोबस्थ किये गये हैं जैसा कि आप देख सकते हैं यहां उपर स्मोक डिटेक्टर लगा हुआ है अगनी सुरक्षा मांदंडों के अनुसार प्रत्येक मंजिल और प्रत्येक कार्याले के साथ-साथ कमरों, गलियारों और सामान्य क्षेत्रों में स्मोक डिटेक्टर लगा हुआ है यहां students के लिए एक modular kitchen की व्यवस्था है जहां पीने के पानी की व्यवस्था की गई है आप हमारे classroom को देख सकते हैं सीसे की window के साथ natural light भी आ रही है और classroom में परियाप्त जगह है और आपको बता दें कि हम उतने ही छात्रों का admission लेते हैं जितने हमारे पास seatें उपलब्ध होती हैं और इसी लिए हमारे classroom में सभी छात्रों के बैठने के लिए परियाप्त व्यवस्था है के लिए हैं झाल झाल जैसे कि आप देख रहे हैं, यहाँ classroom के अंदर तीन big size window है, जिसमें ऐसे rope ladder लगे हुए हैं, जहांसे rope ladder को आसानी से emergency situation में नीचे लटकाया जा सकता है, जिसके सहारे सीधे विराट भवन के बाहर safely और easily निकला जा सकता है, जैसा कि आप देख ही रहे हैं. साथ ही इन windows को धुए के निकासी के लिए खोलने योग्या बनाया गया है, क्लास से अंदर किसी भी प्रकार के ज्वलनशील चीजें नहीं हैं, आप जगह जगह देख रहे होंगे कि classroom के अंदर भी आग बुझाने के सभी जरूरी उपकरण लगाये गये हैं, जैसे कि fire cylinder और fire exting extinguishing ball, smoke detector, etc. क्लासरूम के अंदर और बाहर आने जाने के लिए कुल तीन गेट हैं, और प्रत्येग गेट चार फीट तक खुलते हैं. क्लासरूम से लगकर एक emergency exit द्वार को आप देख सकते हैं, जो विराड भवन से बाहर मुख्य रोड पर समाप्त होता है. क्लास के दौरान संस्थान के electrician, क्लासरूम के बाहर तैनात रहते हैं. क्लास शुरू होने के पहले संस्था के electrician द्वारा नियमित रूप से सभी electric उपकरणों की जांच की जाती है. इसके अलावा building के on duty electrician भी कारियरत रहते हैं. fire emergency को मद्दे नजर रखते हुए, पानी की परियाप्त व्यवस्था प्रारंभ से ही building में रखी गई है, जिसके अंतरगत छट पर रखे 10,000 लीटर क्षमता वाले दो fire tank के साथ एक अतिरिक्त 40,000 लीटर का reserve water tank underground बना हुआ है, जो प्रत्येक फ्लॉर पर इन पाइपों के द्वारा fire hydrant के जरिये तुरंद पहुँच सकता है. उपकरणों और भवन कर्मचारियों की दक्षता की जाँच के लिए नियमित रूप से अगनी सुरक्षा drill conduct कराया जाता है. मुख्य आफिस के अंदर जाते ही आप देख रहे हैं कि सुरक्षा के सभी पुखता इंतजाम किये गए हैं. साथ ही MCD से प्राप्त कोचिंग लाइसेंस भी आप देख सकते हैं. यहाँ inquiry desk है जहाँ students की हर संभव सहायता की जाती है. इसी के पास में संस्थान के डारेक्टर का ओफिस है, जहाँ students, sir या madam से निह संकोच इंटराक्ट कर सकते हैं. यहीं सभी CCTV कैमरे का control screen लगा हुआ है, जिससे हमेशा नजर रखी जाती है. यहाँ student help desk है, जहाँ से study materials, etc. उपलब्ध कराए जाते हैं, साथ ही यहाँ mentors के साथ परिचर्चा कर सकते हैं. जपलब्ध कर सकते हैं. इन दीवारों को देखकर दस्टडी की सफलता और प्रगती शीलता का आकलन किया जा सकता है जिसमें मनिकांत सर का विगत 30 वर्षों का अनुभव जलगता है जिसमें मनिकांत सर का अनुभव जलगता है यहां पर संस्था द्वारा मौक इंटर्व्यू कराया जाता है जिसमें अपीरिंग स्टूडेंट्स को एक्सपिरियंस्ट और एबल गाइडेंस मिलता है और साथ ही इनकी मौक इंटर्व्यू का विडियो शीग्रता उपलब्ध कराया जाता है जिससे वह स्वयंग का आकलन स्वयंभी कर सकें जिससे वह स्वयंग कर सकें जिससे वह स्वयंग कर दो लेकें झाल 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 झाल